एक सेठ जी थे, उनके एक गुरु थे। तो गुरु के पास उनके चार कारखाने थे बड़े बड़े राजस्थान की। बहुत पुरानी बात। गुरु बड़े सिद्ध थे, गुरु के भक्त थे। चारों कारखानों का उद्घाटन गुरु से कराया था। घाटा हुआ, एक कारखाना बंद हो गया। गुरु के पास गया, Guruji कारखाना बंद हो गया। Guruji ने कहा कोई बात नहीं, तीन चल रहे ना, जाओ। दूसरे साल दूसरा बंद हो गया, तीसरे साल तीसरा बंद हो गया, चौथे साल चौथा बंद हो गया। चारों कारखाने चार साल में बंद। गुरु के पास जाते रहे, Guruji कहते रहे एक बचा है ना, उतना पर्याप्त है। अब रोने लगे पूरे परिवार के लोग जाकर के। चार बेटा थे, चार बहू थे, पति पत्नी थे, दस लोगों का परिवार था। Guruji अब कुछ नहीं है, कुछ तो होगा। गुरु ने पूछा कुछ तो होगा। पांच एकड़ जमीन है और मकान है, उसी में सब्जी लगाओ, सब्जी लगा करके बाजार में उसको बेचो और खाओ, मस्त रहो, भजन करो। हमने जो गुरु मंत्र दिया है उसका जाप करो। वो मकान और जमीन बैंक में गिरवी थी, तो बैंक वालों ने आकर के नीलाम कर दिया, ऑक्शन कर दिया, मॉर्टगेज थी, कुछ नहीं बचा। चारों बहू और चारों बेटे जयपुर चले गए माता पिता को छोड़ करके। बेटा बहू चले गए, पत्नी को धक्का लगा, हार्ट फेल हो गया, अकेला बचा, सब कुछ चला गया। गुरु के पास गया, Guruji सब कुछ चला गया, कुछ नहीं है। Guruji ने कहा झूठ मत बोलो, कुछ तो होगा। बोले ना कुछ नहीं। सौ दो सौ रुपया नहीं, कुछ नहीं है। और विचार करो बेटा, कुछ है तुम्हारे पास। तो उसने कहा Guruji कुछ नहीं है, अब केवल मेरे शरीर पे एक कुर्ता है बस, ये झब्बा है बस, एक कुर्ता, कुछ नहीं है, मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगा। Guruji ने कहा कि अभी भी फायदे में है, बिना कुर्ता के पैदा हुआ था। क्या नुकसान है हमारा? आप देखिए संसार में जितने भी लोग हैं उनका क्या नुकसान है। आने के आने के समय वो क्या थे, उसके बाद तो कुछ ना कुछ मिला ही है ना हमें। क्यों संतोष नहीं होता? असंतुष्ट, असंतोष, असंतोषी ही नष्ट होता है। संतोष करना चाहिए, खूब कमाने की कामना करते हुए संतोष होना चाहिए, लेकिन किसी का छीनना नहीं। अपने को धनी होकर के किसी को दुख नहीं देना है।